हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Devotion Institute में। आज हमारा Current Affairs का सोलवां सेशन है। हम अवार्ड्स के बारे में, पुरस्कारों के बारे में पढ़ रहे हैं। यह हमारा तीसरा सेशन है पुरस्कार का। पहले में हमने पद्मा अवार्ड्स के बारे में पढ़ा, दूसरे में हमने नोबेल प्राइजेस के बारे में और कुछ महत्वपूर्ण भारतीय पुरस्कारों के बारे में पढ़ा। आज हम भारतीय पुरस्कारों को कंटिन्यू करेंगे और उसके साथ साथ स्पोर्ट्स जगत के जो महत्वपूर्ण पुरस्कार हैं उन सबको भी देखेंगे। और कल की क्लास में हम अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो पुरस्कार दिए और लिए जाते हैं उनको हम स्टडी करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशंस हैं, हम जितना जल्दी जितना अच्छे से कवर कर सकते हैं उतना कर रहे हैं। आपको ध्यान रहे, मैं गारंटी ले सकता हूं इस बात की कि जितना मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसके अंदर से पक्का पक्का क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में दिख जाएंगे। इसलिए आप रोज ये वीडियोस देखिए, पीडीएफ देखिए और अच्छे से इसको स्टडी करते रहिए। आज हम शुरू करते हैं साहित्य की जगत से। साहित्य के अंदर जो भारत का सबसे सर्वोत्तम पुरस्कार है वो ज्ञानपीठ पुरस्कार है। ज्ञानपीठ पुरस्कार किसी किताब के लिए नहीं दिया जाता, बल्कि आजीवन उपलब्धता के लिए, जो आपने बहुत काम किया है साहित्य के अंदर, उसके लिए आपको दिया जाता है। और साल में यह सबसे बड़ा साहित्य का पुरस्कार है भारत के अंदर। 2018 के अंदर यह पुरस्कार अमिताभ घोष जी को दिया गया था। जैसा कि आप देख रहे हैं ये अमिताभ घोष जी हैं। अमिताभ घोष जी अंग्रेजी के लेखक हैं। इनको इनकी किताबों के लिए 2018 का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था और 2019 का जो आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा वो दिया गया है अक्कितम अच्युतन नंबूतिरी जी को। नंबूतिरी के नाम से फेमस हैं ये व्यक्ति हैं और ये मलयालम जो भाषा है, मलयालम भाषा के उम्दा लेखक हैं और इनको इनकी आजीवन उपलब्धता के लिए 2019 के अंदर ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया। अक्कितम अच्युतन नंबूथिरी इनका नाम है। थोड़ा लंबा और अजीब नाम है, साउथ इंडियन नाम है, इसलिए तो आप ये याद रख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं, 100% चांस है किसी ना किसी एग्जाम में नंबूतिरी जी का क्वेश्चन आपको आना चाहिए। और ये भी पूछ सकते हैं कि ये कौन सी भाषा के लेखक हैं। आगे दो सम्मान और बात करेंगे जो साहित्य जगत के हैं। एक है व्यास सम्मान। व्यास सम्मान भी एक इंपॉर्टेंट सम्मान है जो भारत में साहित्य के लिए दिया जाता है। इस बार नसीरा शर्मा जी, ये जो नसीरा शर्मा जी आप देख रहे हैं, हिंदी की लेखिका हैं। कागज की नाव जो इनकी एक किताब पुस्तक निकली थी, ये कागज की नाव पुस्तक के लिए नसीरा शर्मा जी को व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है। कागज की नाव, नसीरा शर्मा, व्यास सम्मान, ये तीन इंफॉर्मेशन आपको एक साथ याद रखनी होगी। हालांकि ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑब्वियसली ज्ञानपीठ पुरस्कार ही रहेगा।
एक और सम्मान होता है सरस्वती सम्मान। जैसे व्यास सम्मान है वैसे ही एक सरस्वती सम्मान है जो वासुदेव मोही जी, ये वासुदेव मोही जी हैं जो कि सिंधी के लेखक हैं। सिंधी भाषा है जैसा कि आप जानते हैं भारत के अंदर, सिंधी के लेखक हैं वासुदेव मोही जी और इनकी चेकबुक नाम की एक लघु कथा संग्रह निकली थी, शॉर्ट स्टोरीज की एक किताब निकली थी जिसमें चेकबुक नाम की एक लघु कथा थी और और भी लघु कथाएं थी। तो वासुदेव मोही जी को इस चेकबुक के लिए सिंधी भाषा के लिए सरस्वती सम्मान दिया गया। सरस्वती सम्मान सिर्फ सिंधी के लिए नहीं मिलता है, किसी के लिए भी मिल सकता है, किसी भी भाषा में भारत की हो। तो वासुदेव मोही जी को मिला है जो सिंधी के लेखक हैं और चेकबुक नाम की इनकी लघुकथा संग्रह नाम किताब थी। तो तीन सम्मान मैंने आपको बताया, ज्ञानपीठ पुरस्कार अक्कितम अच्युतम नंबूतिरी, व्यास सम्मान नसीरा शर्मा जी और सरस्वती सम्मान सिंधी लेखक वासुदेव मोही जी। ये तीनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ के चांसेस ज्यादा हैं। आगे आए, railway का एक पुरस्कार है सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार, बेस्ट इनोवेशन अवार्ड, बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है और ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। railway का एग्जाम है तो railway का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 2018-19 का पूर्वोत्तर सीमांत railway को, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर railway को दिया गया। पूर्व उत्तर, उत्तर पूर्व अगर आप देखें नॉर्थ ईस्ट, वहां पर वहां पर हाथी बहुत हैं। तो हाथी क्या करते हैं, अक्सर railway ट्रैक्स पर आ जाते हैं। तो हाथी जब railway ट्रैक्स पर आते हैं, इसकी वजह से railway की संपत्ति को भी नुकसान होता है और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट कभी-कभी हाथियों को भी चोट लग जाती है और हाथी पीड़ित हो जाते हैं। हाथियों को भी चोट ना लगे और railway का भी नुकसान ना हो, इसके लिए इनोवेशन, नवाचार, दिमागी तकनीक लगाई नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर railway ने प्लान बी के नाम से। ये जो बी है ये प्लान एबीसीडी वाला बी नहीं है, ये बी मधुमक्खी वाला बी है। तो प्लान बी नाम का इन्होंने प्लान बनाया एक, जिसमें इन्होंने हनी बी का एक साउंड सिस्टम लगाया। जैसे कि आप जानते होंगे हाथी जो है वो मधुमक्खियों से डरते हैं, कारण मधुमक्खी उनके सूंड में घुस जाती है और उनको काफी पीड़ित करती है। इवन एक मधुमक्खी एक इतने बड़े हाथी को मारने की शक्ति भी रखती है। इसलिए मधुमक्खियां अगर आवाज आती है मधुमक्खी की हाथियों को, तो हाथी वहां से दूर चले जाते हैं ऑटोमेटिकली। तो हाथियों को दूर रखना पॉसिबल नहीं था, इसलिए हमने क्या किया, एक हनी बी का, मधुमक्खी के साउंड सिस्टम लगा दिए railway ट्रैक्स पर जहां पर हाथी ज्यादा आते हैं। अब जब भी ट्रेन वहां से गुजरने वाली होती है, उसे थोड़ी देर पहले से और ट्रेन के गुजरने तक वहां पर मधुमक्खी की आवाजें हम निकालने लगते हैं, स्पीकर पे बजा देते हैं, जिससे हाथियों को लगता है कि वहां मधुमक्खियां हैं और वो ट्रैक से जो पटरियां हैं उससे दूर हट जाते हैं। बहुत ही इंटेलिजेंट और बहुत ही जबरदस्त नवाचार है, इनोवेशन है। इसके लिए नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर railway को, पूर्वोत्तर सीमांत railway को पुरस्कृत भी किया गया है और जंगली हाथियों की भी बचत हो रही है और railway की प्रॉपर्टी की भी बचत हो रही है।
आगे आए, ये तीन नाम इंपॉर्टेंट है आपके लिए। भावना कांत जी, सबसे पहले ये जो भावना कांत जी हैं, ये जो आप फोटो देख रहे हैं, भावना कांत जी पहली महिला पायलट बन गई हैं, फाइटर पायलट जो कॉम्बैट मिशंस के लिए क्वालिफाई कर गई हैं। कॉम्बैट मिशन मतलब कोई लड़ाकू मिशन हो कि मान लो किसी भी भारत का कोई एक मिशन है जिसमें लड़ाई करनी है किसी दूसरे देश से, तो उसमें भावना कांत जी को एक लड़ाकू विमान में भेजा जा सकता है। पहली भारतीय महिला है जो कॉम्बैट मिशंस के लिए, लड़ाकू मिशंस के लिए तैयार की गई है, जिन्होंने अर्हता पा ली है, बेसिकली क्वालिफाई कर लिया है। लेकिन तीन महिलाएं टोटल, अवनी चतुर्वेदी जी और मोहना सिंह जी, ये तीनों दोस्ती हैं, तीनों आप देख ही रहे हैं फोटो। ये तीनों महिलाएं वो पहली तीन महिलाएं हैं जो फाइटर स्ट्रीम के अंदर लड़ाकू विमान उड़ाने वाली, लड़ाकू विमान के लिए तैयार ऑफिसर जो हैं, जिनको लड़ाकू विमान उड़ाने के लिए कमीशन किया गया है, ये वो पहली तीन महिलाएं हैं। तीनों नाम इंपॉर्टेंट है। भावना कांत जी ने पहले क्वालिफाई किया है इसलिए वो पहली बन गई, तो वो थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाम क्या क्या है? भावना कांत, अवनी चतुर्वेदी और मोहना सिंह, तीनों ही इंपॉर्टेंट नाम है। लड़ाकू विमान उड़ाती हैं तीनों महिलाएं भारतीय वायुसेना के लिए, और भावना कांत जी अब क्वालिफाई कर गई हैं कि कॉम्बैट मिशन भी हो उसमें भी जा सकती है। आगे आए कप्तान आरोही पंडित, ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये कप्तान आरोही पंडित जी हैं। कप्तान आरोही पंडित जी विश्व की पहली महिला बन गई है जो एक लाइट स्पोर्ट एयरक्राफ्ट, हल्का खेल विमान जो होता है, ये जो विमान आप पीछे देख रहे हैं एलएसए बोलते हैं इसको, हल्का सा विमान होता है, इसमें अकेली इन्होंने अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर दोनों महासागर प्राप्त पार करने वाली, अकेले खुद जहाज में उड़ाकर पार करने वाली पहली दुनिया की महिला पायलट ये बन गई है। दुनिया की पहली महिला पायलट हैं। गौर फरमाइएगा, पहली है जिन्होंने एलएसए में पार किया है। एलएसए अगर हटा दें हम, पहली बार पार किसने किया था, तो वो अमीलिया एयरहार्ट करके एक महिला थी जो कि बहुत ही सर्वोच्च उड़ान मतलब पायलट महिला में से गिनी जाती हैं, जो बाद में गायब हो गई थी। अमीलिया एयरहार्ट ने पहली बार पार किया था, लेकिन एक एलएसए के अंदर, लाइट स्पोर्ट एयरक्राफ्ट के अंदर पार करने वाली पहली महिला कौन बन गई है? कैप्टन आरोही पंडित। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि विश्व स्तर पर इन्होंने कुछ उपलब्धि हासिल की है। आगे आते हैं, जो हमारे ब्यूटी पेजेंट्स होते हैं उनसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो जो मिस इंडिया है या जिसको मिस इंडिया वर्ल्ड भी कहते हैं, फेमिना के द्वारा करवाया जाता है, जो 2019 की मिस इंडिया हमारी सुमन राव जी हैं, जो कि आप फोटो देख रहे हैं। सुमन राव जी 2019 के अंदर मिस इंडिया से मिस इंडिया चुनी गई हैं और ये मिस इंडिया है, मिस इंडिया वर्ल्ड भी यही है, मिस इंडिया भी यही है, वो एक ही चीज है, दोनों में कोई भी फर्क नहीं है।
क्वेश्चन आ सकता है आपसे मिस डेफ वर्ल्ड का। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मिस डेफ वर्ल्ड, डेफ बोले तो जो लोग सुन नहीं सकते उनको डेफ बोलते हैं, और ऐसे भी एक ब्यूटी पेजेंट है जिसमें जो महिलाएं सुन नहीं सकती उन वो लोग भाग लेती हैं, और मिस डेफ वर्ल्ड इस बार भारत की बनी है। ये जो फोटोज आप देख रहे हैं, विदिशा बालियान जी इनका नाम है। Vidisha Baliyan ji Miss Deaf World बनी है 2019 की, और ये भी भारत के लिए गर्व की बात है। तो विदिशा बालियान जी भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है 2019 की मिस डेफ वर्ल्ड। पहली बार भारत का मिस्टर यूनिवर्स भी भारत के ही बने हैं 2019 के अंदर। ये जो आप फोटोज देख रहे हैं ये है चित्रेट, चित्रेश नटेसन जी। चित्रेश नटेसन जी भारतीय बॉडी बिल्डर हैं और पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई भारतीय मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीता है 2019 के अंदर। आप देख ही रहे हैं भाई साहब की बॉडी, तो ये भारतीय बॉडी बिल्डर चित्रेश नटेसन जी ने मिस्टर यूनिवर्स 2019 का खिताब जीता है, first Indian to ever win. इनसे पहले किसी भी भारतीय ने कभी भी ये मिस्टर यूनिवर्स का खिताब नहीं जीता था। इसके अलावा आगे आए मिस टीन इंटरनेशनल, 13 से 19 साल की लड़कियों के लिए ये ब्यूटी पेजेंट होता है और इसके अंदर भी भारत की आयुषी ढोलकिया जी ने जीत हासिल की है 2019 के अंदर। तो 2019 की मिस टीन इंटरनेशनल भी भारत की आयुषी ढोलकिया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह होता है, लेकिन होता इंडिया के अंदर ही है। न्यू दिल्ली के अंदर ये हुआ था और इसमें आयुषी ढोलकिया जी ने जीत हासिल की। तो ऐसे पेजेंट्स की बात करें तो चार नाम हो गए आपके पास। सुमन राव जी मिस इंडिया हैं जो, और मिस डेफ वर्ल्ड हैं जो Vidisha Baliyan ji, mister universe Chitresh Natesan ji और miss teen international Ayushi Dholakia. ये चारों नाम इंपॉर्टेंट है, इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपके लिए आ सकता है। आगे आए, एक राष्ट्रपति पुरस्कार दिया गया है इस बार पहली बार आईआईटी मद्रास जो है, आईआईटी मद्रास के अंदर एक लड़की है कविता गोपाल जी, अब तो पास कर गई हैं। इन्होंने बहुत ही जबरदस्त वहां पर परफॉर्मेंस दिखाई। उसके लिए नरेंद्र मोदी जी जो कि हमारे प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने राष्ट्रपति पुरस्कार से इनको नवाजा। कविता गोपाल जी, ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये कविता गोपाल जी हैं। कविता गोपाल जी को पहली ऐसी लड़की है ये आईआईटी मद्रास की, राष्ट्रीय भारतीय संस्थान प्रौद्योगिकी संस्थान, ये उल्टा आएगा, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास के अंदर जो है उसकी ये स्टूडेंट रह चुकी हैं और वहां पर इन्हें राष्ट्रपति पुरस्कार से नवाजा गया था। कविता गोपाल, क्वेश्चन आ भी सकता है नहीं भी आ सकता, बीच में से है। वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो व्यक्ति आप देख रहे हैं ये है डॉक्टर सी रंगाराजन, भारत के प्रमुख अर्थशास्त्रियों में इनका नाम है। बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई है इन्होंने पिछले 20 सालों में भारत की अर्थव्यवस्था के अंदर। और सी रंगाराजन जी अध्यक्ष रह चुके हैं राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन आयोग के, नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के, और साथ ही आरबीआई के पूर्व गवर्नर भी ये रह चुके हैं। पहली बार इस साल पीसी महालनोबिस जी, जो कि 1950 और 60 के दशक में हमारे भारत के एक बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण अर्थशास्त्री थे, जिनके नाम पर, जिनके जन्मदिन पर 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे भी मनाया जाता है। इनके नाम पर पहली बार यह अवार्ड दिया जा रहा है आजीवन उपलब्धता के लिए। लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए 2020 के अंदर पहली बार first time PC Mahalanobis award दिया गया है डॉक्टर सी रंगाराजन जी को। डॉक्टर सी रंगाराजन जी ने स्टैटिस्टिक्स के लिए अंदर काफी काम किया है और पीसी महालनोबिस राष्ट्रीय अवार्ड जो है वो इनको पहली बार दिया गया है। पहला अवार्ड है, पहली बार दिया गया है, बड़ा अवार्ड है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट मैं पक्का कह सकता हूं कि किसी ना किसी शिफ्ट में यह क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए। अब हम स्पोर्ट्स के जगत पर थोड़ी इंपॉर्टेंट बात करते हैं। स्पोर्ट्स जगत में इंपॉर्टेंट अगर अवार्ड्स की बात करें तो सबसे बड़ा अवार्ड जो भारत के अंदर होता है वो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है जो किसी स्पोर्ट्स पर्सन को दिया जा सकता है। इसके बाद एक अर्जुन अवार्ड आता है, और अर्जुन, अर्जुन अवार्ड जो आता है वो भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अर्जुन अवार्ड 50 से 60 लोगों को मिलता है। फ्रैंकली मैं आपको 50 नाम बताऊंगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। अर्जुन अवार्ड के बारे में आपको पढ़ना है तो आप गूगल कर सकते हैं, लेकिन अर्जुन अवार्ड से क्वेश्चन पूछे जाने के चांस थोड़े से कम है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार अर्जुन अवार्ड से बड़ा होता है और उसके क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस ज्यादा हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे पद्म विभूषण था और पद्म भूषण था, बिल्कुल वैसा सही है। 2019 के अंदर दो लोग राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे, दीपा मलिक जी और बजरंग पूनिया जी। बजरंग पूनिया जी हमारे कुश्तीबाज हैं, तीन बार वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत चुके हैं, एक बार सिल्वर और दो बार ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था। और दीपा मलिक जी जो कि इंडियन पैरालंपिक एसोसिएशन की चेयरमैन भी बन गई हैं, अब चीफ बन गई हैं, गोला फेंक और भाला फेंक ये खेलती हैं भारत के लिए और इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक्स के अंदर, पैरालंपिक्स के अंदर। तो दीपा मलिक जी और बजरंग पूनिया जी को 2019 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। 2020 के अंदर पांच लोगों को यह पुरस्कार दिया गया है, जिसमें से एक rohit शर्मा जी हैं, जिनको आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। rohit शर्मा जी क्रिकेटर हैं और इनको क्रिकेट के अंदर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा क्वेश्चन जो आएगा आपके एग्जाम में, very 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 important, Mariyappan Thangavelu ji. ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये मरियप्पन थंगावेलु जी हैं, ये पैरालंपिक हाई जंपर हैं, ऊंची कूद खेलते हैं और पैरालंपिक हैं जैसे दीपा मलिक जी हैं। इन्होंने रियो 2016 के अंदर ओलंपिक्स जो हुए थे उसके पैरालंपिक गेम्स में गोल्ड मेडल जिताया था भारत को।
दीपा मलिक जी ने सिल्वर मेडल और इन्होंने गोल्ड मेडल जिताया था। मरियप्पन थंगावेलु इनका नाम है और मरियप्पन थंगावेलु जी को इस साल राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तीसरा नाम जो ये महिला आप देख रहे हैं, इनका नाम मोनी, मोनिया मनिका, सॉरी गलत लिखा हुआ है, मनिका बत्रा जी, बत्रा सही लिखा था, मनिका बत्रा जी है। मनिका बत्रा जी टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं हमारे भारत की और इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से इस बार नवाजा गया है। तो तीन नाम आपके सामने है, rohit शर्मा, मरियप्पन थंगावेलु और मनिका बत्रा। मरियप्पन थंगावेलु नाम क्वेश्चन आने के चांस मेरे को पर्सनली ज्यादा लग रहे हैं, rohit शर्मा कम इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। और दो और नाम है विनेश फोगाट जी, गीता बबीता फोगाट के बारे में आप जानते होंगे, उन्हीं की बहन है विनेश फोगाट जी। इनको कुश्ती के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है। और साथ ही हमारी महिला हॉकी की जबरदस्त प्लेयर रानी रामपाल जी, ये जो फोटोग्राफ्स आप देख रहे हैं ये रानी रामपाल जी हैं। रानी रामपाल जी और विनेश फोगाट जी, इन दोनों को भी 2020 के अंदर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो पांच लोग हो गए हैं, rohit शर्मा, मरियप्पन थंगावेलु, मनिका बत्रा, विनेश फोगाट और रानी रामपाल। इन पांचों में से कोई भी नाम आपसे पूछा जा सकता है। ये सारे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के विजेता हैं 2020 के। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यस, आगे आते हैं आईसीसी के अवार्ड्स के बारे में। हमने देखा पिछले कुछ सालों में आपके पेपर्स के अंदर ऐसे क्वेश्चंस आए हैं जो भारतीयों ने नहीं जीते, लेकिन स्पोर्ट्स के जगत में थोड़े इंपॉर्टेंट अवार्ड्स थे। तो क्रिकेट के अंदर आईसीसी के अवार्ड सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं। जो क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड है, जो कि सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी कहलाता है, गारफील्ड सोबर्स नाम के जो खिलाड़ी थे उनके नाम पर यह ट्रॉफी है। ये इस साल दिया गया है बेन स्टोक्स को। पिछले साल दिया गया था विराट कोहली जी को, इस साल बेन स्टोक्स जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं, बेन स्टोक्स बने हैं प्लेयर ऑफ द ईयर. महिला प्लेयर ऑफ द ईयर की अगर हम बात करें तो वो एलिस पेरी, जैसे कि आप फोटो देख रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया की एलिस पेरी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर और cricketer of the year Ben Stokes England के बने हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय नहीं है लेकिन फिर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। टेस्ट प्लेयर की बात करें तो पैट कमिंस जो कि ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज हैं उनको दिया गया है, और एक दिवसीय की बात करें तो हमारे rohit शर्मा जी को यह पुरस्कार दिया गया है। तो चार प्लेयर्स हो गए, ये दो ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से, बेन स्टोक्स और एलिस पेरी। टेस्ट के अंदर पैट कमिंस और ओडीआई के अंदर एक दिवसीय के अंदर rohit शर्मा जी को खिताब दिया गया है। Spirit of cricket award, spirit of cricket जो खेल की सद्भावना है, जो खेल की रूह है, वो सम्मान दिया गया है विराट कोहली जी को। एक बार ऐसा हुआ था एक मैच में स्टीव स्मिथ जी के अगेंस्ट ऑडियंस जो है, जो स्पेक्टेटर्स हैं, जो दर्शक हैं वो अगेंस्ट हो गए थे, उनको बू कर रहे थे, तो विराट कोहली जी ने उनको रोका कि नहीं ये सही बात नहीं है, तो इसलिए विराट कोहली जी ने वहां पे सद्भावना दिखाई दूसरी टीम के प्लेयर के लिए, इसलिए विराट, विराट कोहली जी को स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड से सम्मानित किया गया। हालांकि फिर भी ये तीनों कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्यादा इंपॉर्टेंट ये दोनों बनेंगे आपके लिए, बेन स्टोक्स इंग्लैंड के खिलाड़ी और एलिस पेरी ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी। Yes, world athlete of the year, जैसे हमने क्रिकेट के जगत की बात की, अब हम एथलेटिक्स के जगत की बात कर रहे हैं। एथलेटिक्स जितने भी दौड़ने भागने वाले, कूदने फेंकने वाले गेम्स होते हैं वो सारे एथलेटिक्स के अंदर आते हैं। और एथलेटिक्स में दो बड़े नाम होते हैं हमेशा हर साल जिनको टॉप मोस्ट अवार्ड दिया जाता है world athlete of the year का। तो पुरुषों के अंदर वो अवार्ड दिया गया है एलिउड किपचोगे, एलिउड किपचोगे को। एलिउड किपचोगे, ये जो आप फोटो देख रहे हैं, ये लंबी दूरी के धावक हैं। अगर आप मैराथन्स को जानते हैं, लंबी दूरी की जो दौड़ होती है, ऐसी लंबी दूरी के धावक हैं। केन्या देश से ये बिलोंग करते हैं। एलिउड किपचोगे, किपचोगे याद रख लेना, किपचोगे आसान है याद रखना। किपचोगे जी जो हैं ये लंबी दूरी के धावक हैं और इनको world athlete of the year award सबसे सम्मानित किया गया है। महिलाओं के अंदर बात करें तो डलाइला मोहम्मद, ये जो आप फोटोज देख रहे हैं, डलाइला मोहम्मद जो है वो 400 मीटर की बाधा दौड़ दौड़ती हैं अमेरिका के लिए। हालांकि और भी दौड़ दौड़ती हैं पर ये सबसे ज्यादा फेमस, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बाधा दौड़ दौड़ रही हैं। तो डलाइला मोहम्मद जी 400 मीटर बाधा दौड़ अमेरिका की खिलाड़ी हैं और इनको महिला world athlete of the year का अवार्ड दिया गया है। आगे आए, लॉरियस जो है कंपनी वो भी वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड देती है हर स्पोर्ट के अंदर मिला के। मतलब अभी हमने अलग-अलग बात किया ना, क्रिकेट का बात किया, एथलीट का बात किया, एक फुटबॉल की भी बात करेंगे, और एक सारे स्पोर्ट्स को मिलाकर भी अवार्ड्स दिए जाते हैं जो लॉरियस के द्वारा दिए जाते हैं। ये भी पहले क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर, इसलिए स्पोर्ट्समैन का अवार्ड जो है लॉरियस का वो मिला है दो लोगों को इस साल। लुइस हैमिल्टन, ये लुइस हैमिल्टन जी हैं, हम पहले भी इनके बारे में बात कर चुके हैं, एफ वन रेसर हैं, इंग्लैंड के एफ वन रेसर हैं, मर्सिडीज टीम के लिए, अ, कार चलाते हैं ये, और ये माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड को तोड़कर सबसे ज्यादा जीतने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। इनसे ज्यादा अभी तक चैंपियनशिप किसी ने भी नहीं जीती है। और दूसरे व्यक्ति हैं लायनल मेसी जी। ये लायनल मेसी फुटबॉल के सबसे जबरदस्त प्लेयर्स में से एक हैं, अर्जेंटीना के ये हैं और ये खेलते बार्सिलोना फुटबॉल क्लब के लिए हैं और अर्जेंटीना की राष्ट्रीय टीम के लिए हैं। इन दोनों को मिलाकर इस साल sportsman of the year Laureus के द्वारा दिया गया है। दूसरा स्पोर्ट्स वुमेन की महिला खिलाड़ी की बात करें तो सिमोन बाइल्स, ये जो महिला आप देख रहे हैं ये सिमोन बाइल्स जी हैं, ये कलात्मक जिम्नास्ट हैं, आर्टिस्टिक जिम्नास्ट हैं, जिम्नास्टिक्स करती हैं, मतलब गलेटी खाना वगैरह ये थोड़ा हाई लेवल का करती हैं और आर्टिस्टिकली करती हैं, उसको एक डांस के रूप में दिखाती हैं। ये भी एक गेम होता है ओलंपिक्स के अंदर भी। और आर्टिस्टिक जिम्नास्ट के लिए सिमोन बाइल्स जी जो खिलाड़ी हैं अमेरिका की, उनको sports women of the year लॉरियस के द्वारा दिया गया है। तो ये तीन नाम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लुइस हैमिल्टन, लायनल मेसी और सिमोन बाइल्स। हालांकि ये भारत के खिलाड़ी नहीं है, लेकिन फिर भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे आए टीम के अंदर, तो जो दक्षिण अफ्रीका की रग्बी की टीम है, ये जो फोटो आप देख रहे हैं, रग्बी एक खेल होता है जिसके अंदर एक बॉल होती है आपके पास, थोड़ी सी अंडाकार सी बॉल होती है, थोड़ी मतलब तीखी होती है दोनों तरफ से, और उसको आपको दूसरे के पाने में लेके जाना होता है और सामने वाली टीम आपको रोकती है। ये रग्बी गेम की जो टीम है, राष्ट्र राष्ट्रीय टीम है साउथ अफ्रीका की, इस टीम को स्प्रिंग बॉक्स भी बोलते हैं, है ना, टीम का नाम है स्प्रिंग बॉक्स। स्प्रिंग बॉक्स नाम की ये जो टीम है, इसको टीम का अवार्ड मिला है लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स के अंदर। साथ ही लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए, आजीवन उपलब्धता के लिए डर्क नोविट्स्की, जो कि जर्मनी के बास्केटबॉल प्लेयर हैं। मैं समझ सकता हूं ये नाम थोड़े से ज्यादा हो रहे होंगे आपके लिए, पर आप धीरे धीरे ना बस ये क्लास देख लो, एक बार की जगह दो बार ही देख लो, स्पीड बढ़ा के यूट्यूब में ऑप्शन होता है स्पीड 1.5x, 1.75x या 2x करके देख लो दूसरी बार, एक दो बार ये पीडीएफ देख लो, इतना बहुत है, एग्जाम में टिक मारने लायक हो जाओगे। रट्टे मारने मत बैठना कि सब कुछ मेरे को रट्टा हो। आपका काम पेपर में चार ऑप्शन में से चुनना है, आपका काम खाली रिक्त स्थान भरो को भरना नहीं है, लिख के नहीं आना वहां पे। इसलिए याद रखें, रट्टे नहीं मारे, एक दो बार बस क्लास देखी होगी, मैं गारंटी ले सकता हूं पेपर में आपका सही हो जाएगा। तो डर्क नोविट्स्की जो है बास्केटबॉल के खिलाड़ी हैं, और आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ये है, very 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 important question है। लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट जो है वो ऐतिहासिक क्षण को भी पुरस्कारित करता है, तो सचिन तेंदुलकर जी को इस साल वो पुरस्कार दिया गया है। ऐसा बोलते हैं कि जब ये भारत वर्ल्ड कप जीता था लॉरियस के हिसाब से, और उन्नीस सौ तिरासी के बाद सचिन तेंदुलकर जी ने बहुत मेहनत की है, जैसा कि हम जानते ही हैं, वर्ल्ड कप जिताने की। लेकिन 2000 जब जिस बार हम जीते 2011 के अंदर, मैं सच्ची भूल रहा हूं, पर 2011 के अंदर जब हम वर्ल्ड कप जीते तो सचिन तेंदुलकर जी उस टाइम पर बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी थे हमारे लिए, और पूरे टीम मेंबर्स जो हैं वो उनको कंधे पर उठा के पूरे ग्राउंड के उन्होंने चक्कर दिलवाए थे। और ये बोलते हैं सबसे बड़ा क्षण था वर्ल्ड स्पोर्ट्स के अंदर, हर स्पोर्ट के अंदर सबसे बड़ा क्षण यही था। और इसको क्रिकेट के जो खिलाड़ी हैं हमारे सचिन तेंदुलकर जी, उनको ये पुरस्कार दिया गया है वर्ल्ड लॉरियस स्पोर्ट्स के द्वारा। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट में हम देखें तो लुइस हैमिल्टन, लायनल मेसी और सिमोन बाइल्स आपके लिए है। इसके अलावा डर्क नोविट्स्की भी क्वेश्चन थोड़ा बहुत कम चांस है, नेशनल टीम रग्बी की जो साउथ अफ्रीका की ये भी कम चांस है, लेकिन सचिन तेंदुलकर को मोमेंट ऑफ the year का अवार्ड दिया गया लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स के द्वारा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। यस, आगे आते हैं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति जो है उसने हमारे बैडमिंटन कोच पुलेला गोपीचंद जी को लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए, आजीवन उपलब्धि के लिए अवार्ड दिया है। जैसा कि आप जानते हैं पुलेला गोपीचंद जी हमारे खुद के बैडमिंटन प्लेयर रहे हैं, लेकिन अब ये जितने भी हमारे बढ़िया बैडमिंटन प्लेयर्स के नाम आपने सुने होंगे, चाहे वो साइना नेहवाल जी हैं, चाहे वो पीवी सिंधु जी हैं, इन सबको ट्रेन करने वाले, इनको कोच करने वाले भी पुलेला गोपीचंद जी भी हैं, यही हैं। और इनको आजीवन उपलब्धि के लिए इस बार पुरस्कृत किया गया है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा, जो कि बैडमिंटन के अंदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं ये भारतीय खेल जगत के अंदर। आगे हम फुटबॉल के जगत की बात कर रहे हैं। फुटबॉल का सबसे बड़ा अवार्ड जो होता है वो गोल्डन बॉल अवार्ड होता है। बैलन डियोर भी बोलते हैं इसको, या फिर सिंपल गोल्डन बॉल बोलते हैं। लायनल मेसी जी अगेन छठा गोल्डन बॉल अवार्ड इस साल उनको 2019 के अंदर दिया गया है। छह बॉल जैसे कि आप देख रहे हैं लायनल मेसी जी को मिल चुकी हैं। ये अर्जेंटीना के हैं, बार्सिलोना के लिए खेलते हैं और छह छह बार, सबसे ज्यादा बार इन्होंने ये पुरस्कार जीत लिया है। साल में एक व्यक्ति को मिलता है एक बार और छह बार ये जीत चुके हैं। एक इसी के साथ साथ गोल्डन फुट अवार्ड भी होता है, फुटबॉल जगत का ही होता है। ये एक ही बार जीत सकता है कोई व्यक्ति और ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है तभी उसको दिया जाता है। और लूका मॉड्रिक नाम के जो प्लेयर हैं, जो कि क्रोएशिया के हैं और रियाल मैड्रिड टीम के लिए खेलते हैं, तो लूका मॉड्रिक नाम के ये प्लेयर हैं और रियाल मैड्रिड के लिए खेलते हैं। इनको 2019 के अंदर गोल्डन फुट से नवाजा गया था और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं रियाल मैड्रिड के लिए। और गोल्डन बॉल और गोल्डन फुट ये दो ही ऐसे खिताब हैं जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक गोल्डन बूट भी होता है पर वो चैंपियंस लीग वगैरह के अंदर होता है, मतलब वो यूरोप की लीग के अंदर विश्व स्तर पर नहीं दिए जाते हैं वो पुरस्कार। तो गोल्डन बॉल और गोल्डन फुट। आज के लिए इतना ही करते हैं, कल हम अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देखेंगे। आप ऐसे ही हमारे साथ जुड़ते रहिए। आपका वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.